हेलो दोस्तों, मैं हूं Rajat, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों बात कर रहे हैं सीरियल ghum hai kisikeypyarmain के आने वाले एपिसोड के बारे में, क्योंकि आने वाला एपिसोड जो है एक निर्णायक एपिसोड होने वाला है। क्योंकि सीधी सी बात है, देखो यहाँ पर रिश्तों का फैसला होने वाला है, तो निर्णायक एपिसोड ही मैं तो इसे कहूंगा। अब सब कुछ आपको मैं डिटेल के अंदर बताने वाला हूं कि क्या विराट रोक पाएगा या नहीं रोक पाएगा। सही जो एक तमाचा फिर से जड़ने वाली है वो ऑनलाइन ही होगा या ऑफलाइन होगा, सब कुछ जानेंगे डिटेल के अंदर। क्योंकि आने वाला एपिसोड कहने को तो एपिसोड है, लेकिन असल में ये एक महा एपिसोड से कम नहीं होगा। क्योंकि इसके बाद कहानी जिस मोड़ पर जाने वाली है, शायद बहुत टाइम के लिए आप कह दें कि मैं सीरियल नहीं देखूंगा, लेकिन जो रिजल्ट निकल कर आने वाला है आप कहोगे देखूंगा तो मैं यही सीरियल देखूंगा। अब सब कुछ जानेंगे डिटेल के अंदर, वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहिए। लेकिन उससे पहले मुझे बताइए तो दोस्तों आईपीएल तो आप सभी लोग देख रहे होंगे, लेकिन आईपीएल देखने के साथ साथ लोटस 365 पर आप अपने ओपिनियन शेयर कर कर बहुत ही अमेजिंग प्राइजेस जीत सकते हैं। यहां पर आपको 50 से ज्यादा क्रिकेट से जुड़े सवाल मिल जाएंगे, जैसे कि कौन जीतेगा कौन हारेगा। और हां, रजिस्ट्रेशन करते वक्त लोटस 365 पर आपको 365 रुपीज मिलेंगे, वो भी बिल्कुल मुफ्त। यहां पर one to one customer care service आपके लिए 24/7 अवेलेबल है। आप आराम से अपनी किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ले सकते हैं। 10 मिलियन से ज्यादा यूजर जो हैं ऑलरेडी लोटस 365 पर खेल रहे हैं और रोज कोई ना कोई अमेजिंग प्राइज जीत रहे हैं। यहां पर क्रिकेट के साथ साथ 200 से भी ज्यादा और भी गेम अवेलेबल है, जहां पर आप कुछ आसान से सवालों के जवाब और अपने ओपिनियन शेयर कर कर बहुत सारे अमेजिंग प्राइज जो है जीत सकते हैं। लोटस 365 को जो है बहुत सारे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज जैसे कि नवाजुद्दीन सिद्दीकी, सुनील शेट्टी, काजल अग्रवाल, उर्वशी रौतेला और नेहा शर्मा जैसे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज ने प्रमोट किया है और वो इसके ब्रांड एम्बेसडर है। So don't waste your time, go and register now at Lotus 365। Link मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और हाँ, कमेंट भी पिन कर दिया है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं एपिसोड के बारे में। अब यहां पर विनायक जो है आने वाले एपिसोड में पूरी तरीके से सई को इमोशनल करने वाला है एंड सई के पैर भी जो है बाहर दहलीज से जाने से पहले बहुत ज्यादा कांपने वाले हैं, क्योंकि सीधी सी बात है जिसके लिए चव्हाण निवास में सई आई थी वो खुद जो है अब उसे रोकने की कोशिश कर रहा है, उसे अपनी गार्जियन एंजल मानता है वो। तो अच्छी बात तो यह है, सीधी बात तो यह है कि सई को तो जाने में बहुत दुख होने ही होने वाला है, लेकिन वो उसी के बारे में सोचने वाली है कि उसका परिवार ना टूटे, इसलिए सई बलिदान देने वाली है और सई चव्हाण निवास के हॉल में पहुंचने वाली है अपने लगेज को लेकर, अपने बैग्स को लेकर। और भवानी काकू और बाकी लोग जो हैं यहाँ पर जितने ज्यादा सई के आने पर डर रहे थे उतने ही ज्यादा भी इमोशनल होने वाले हैं, क्योंकि असल में इतने से दिनों में वो भी समझ चुके हैं कि वाकई में इस घर में असल दर्जा किसका है और असल की बहू घर की जो है वो कौन बनने लायक है और कौन सच का साथ दे रहा था।
अब ऐसे में भवानी काकू जो कि बहुत ही अब सुधर चुकी है, नेक्स्ट लेवल सुधर चुकी है, वो यहाँ पर विराट को तुरंत फोन लगाने वाली है कि विराट बेटा आप कहां पर है, फटाफट से पहुंच जाए यहाँ पर, क्योंकि मामला हाथ से निकल रहा है। अब भवानी काकू बेचारी इतनी एफर्ट्स लगा रही थी इतने दिनों से कि सई को घर की बहू बना दिया जाए, लेकिन लॉजिकली उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया कि सई को ये रियलाइज हो कि हाँ वाकई में वो ही बहू है। अब देखो एक छत के नीचे विराट की दो पत्नियां रहे, ये थोड़ा सा पॉसिबल नहीं लगता है। और ये भवानी काकू के एक्सपीरियंस से निकल कर कैसे आगे बढ़ गए समझ में नहीं आया, क्योंकि भवानी काकू को तो आइडिया होना चाहिए था, इतने साल से वो इतने जिंदगी धरातल पे गुजार रही है, तो इतना एक्सपीरियंस आदमी को हो जाता है कि सिचुएशन आगे जाके क्या होगी, उन्हें पूर्व अनुमान बिल्कुल भी नहीं हुआ। एंड इसी रीजन है कि यहाँ पर विराट गाड़ी दौड़ाते हुए जो है चव्हाण निवास की ओर आते हुए नजर आएगा। लेकिन यहां पर भवानी काकू हो, विराट हो, अश्विनी हो, बाकी कोई हो, सई किसी की एक नहीं सुनने वाली। एंड काम की बात आप सुनिए आप लोग, क्योंकि ये तो सबको पता है सई घर से बाहर जाएगी, लेकिन एक नई अपडेट आई है, उसमें यह बताया जा रहा है कि सई यहां पर हीट ऑफ द मोमेंट कहने वाली है कि मुझे रोकने की कोशिश मत करो, क्योंकि मैं किसी और के साथ अब रिश्ता बनाऊंगी, जैसे आपने मूव ऑन किया है मैं भी करूंगी। और जिस तरीके से सत्य अपनी जबान दे चुका है यहां पर अपने परिवार वालों को, वैसे ही सई यहां पर चव्हाण निवास के लोगों को हीट ऑफ द मोमेंट इस बारे में बताते हुए नजर आएगी। एंड विराट के लिए जो है मतलब किसी 440 वोल्ट के झटके से कम तो बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि विराट की एक्साइटमेंट लास्ट एपिसोड में ऐसी थी कि मानो वो तो तुरंत फेरी लेने के लिए तैयार बैठा हो, घोड़ी वोड़ी उसने सब रेडी कर रखी थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यहां पर विराट को बहुत झटका लगने वाला है यहां पर, और इसी कारण से यहां पर सही फैसला लेने वाली है कि सत्या को भी चौबीस घंटे चौबीस घंटे की मोहलत मिली है, उसकी भी रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं, और विराट को भी ये शक ना हो कि मैं वाकई में नाटक कर रही हूं तो मुझे भी मूव ऑन करना चाहिए सत्या के साथ। ऐसे में यहां पर सत्या और सई दोनों आपको मंडप की ओर बढ़ते हुए नजर आएंगे, लेकिन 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 इस मंडप में जो है काफी बड़ा ड्रामा आपको देखने को मिलेगा। अब यहां पर सीरियल के मेकर्स के बारे में लोग कह रहे थे कि वो आखिरकार क्या चाहते हैं, कुछ समझ में नहीं आया। इसी के साथ ही बहुत सारे लोग मुझे बोल रहे थे कि Rajat भाई हमने तो तस्वीरें भी देख ली है शादी के बाद की। अब यहां पर एक तस्वीर मेरे साथ शेयर हो रही थी जहां पर सत्या के साथ जो है सई बैठे हुए नजर आ रही है एक पलंग पर, और यहां पर जो है बेड पर वो नजर आ रहे हैं, और उसे लोग बोल रहे थे कि Rajat भाई आप तो बोल रहे थे शादी नहीं होगी, यहां तो वो लोग जो है शादी के बाद तक की तस्वीरें आ गई है। तो दोस्तों आप सभी को बता दूं कि थंबनेल बनाने की स्टाइल तो सभी की जो है बहुत महान महान होती है, एंड इन महान हस्तियों में मैं खुद भी शामिल हूं, मैं झूठ नहीं बोलूंगा, मैं थंबनेल बहुत कमाल के बनाता हूं। तो ऐसे में दोस्तों वो थंबनेल की ही करामात है, रियल फोटो नहीं है। रियल फोटो आपको मिल गई है तो भाई मुझे शेयर कर देना, instagram पर टैग कर देना, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। और अपडेट कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताइए, आने वाले एपिसोड के लिए कितने ज्यादा एक्साइटेड है ये भी बताइए। कोई भी सवाल है पूछ लीजिएगा instagram पर, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट मैं आपको लगातार यहाँ पर पहुंचाता रहता हूं। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।